हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग मेरी और मेरी मंशी की तरफ से आप सभी को। सो, आज का ये मेरा फर्स्ट vlog है एज अ मॉम। सो बहुत कुछ चेंज होता है लाइफ में। तो सुबह सुबह का रूटीन है ना, मंशी की मालिश का होता है, उसे नहलाने का होता है। वैसे सर्दियाँ चल रही हैं तो मंशी ऑल्टरनेट डेज़ में ही नहाती है एंड मालिश वाली आंटी जी ही उसे नहलाती भी हैं और इसकी मालिश भी करती हैं। स्टार्टिंग में इसकी मालिश नहीं हो पाई थी because इसकी थोड़ी तबीयत ख़राब रहती थी। अब मैं ट्राई करती हूँ कि रेगुलर इसकी मालिश करवाया करूँ। सो, मालिश के बाद इसको कर दिया था हमारा रेडी और ये मेरा बेटा <laughs> खेल रहा है। सो, यहाँ पे मंशी हर्षिता को देख के हंस रही है। सो, इसे ये पता है कि मैं इसकी मम्मी हूँ और ये पता है हर्षिता इसकी छोटी मम्मी है। सो, ये बस हम दोनों को ही देख के स्माइल पास करती है और जब इससे हम कहते हैं ना कि स्माइल पास कर, वो तब भी ही नहीं करती। <laughs> सो, सुबह का रूटीन ऐसा ही होता है मेरा, पहले मालिश, फिर इसके नहलाना धुलाना, उसके बाद मैं कुछ नाश्ता वगैरह करती हूँ और मैं ट्राई करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के संग रूटीन <laughs> शेयर क्या करूँ। और ये मंशी का फेवरेट खरगोश उसका, जिसे एक झूलती मतलब जूझती रहती है, उसे उसके संग खेलना ही है। उसके बाद मैं करती हूँ बेड को क्लीन। सो ये है ना सुबह का मेरा रूटीन रहता है कि मैं फटाफट नहाती हूँ, उसके बाद मंशी की मालिश और नहलाना और उसके बाद मेरा बेड क्लीन, क्योंकि है ना एक बार नहीं कर पाई ना तो फिर पूरे दिन नहीं हो पाएगा। उसके बाद मैं गई थी किचन में, तो आज हम बना रहे थे बॉम्बे स्टाइल वाला सैंडविच। तो उसके लिए ना सारी तैयारी कर ली थी। ये वेजिटेबल्स थी, नमक और ये चटनी अभी फ्रेश ही पीसी थी मैंने। सो, यहाँ पे ना चटनी लगाई, उसके ऊपर यहाँ पे जितने भी वेजिटेबल्स हैं आप और भी ले सकते हो अगर आप बनाना चाहो तो। चटनी नॉर्मल अपनी है, नॉर्मल जैसे बनती है वैसी ही वाली है। अगर इसमें और एनहेंस करना चाहो तो आप टमाटर डाल सकते हो इसमें, हम लोगों को तो ऐसी पसंद है। और इसकी दूसरी साइड बना डाला था मेयोनीज़। सो जो बॉम्बे स्टाइल सैंडविच होता है उसमें मेयोनीज़ नहीं डलती, I think कभी कभार डलती भी है। लाइक इतनी सारी रेसिपीज़ होती हैं ना तो कन्फ्यूज़न हो जाता है। सो, आज है ना सैंडविच का मन कर रहा था तो सोचा यही शेयर कर लेती हूँ आप लोगों के संग। किस किस को सैंडविच पसंद है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सो, सैंडविच या कभी कुछ खा लेते हैं हम पोहा वगैरह जो सिंपल सा बन जाए। लगता है जब लेट हो रही होती हूँ तो मैं कुछ सिंपल ही बना लेती हूँ because खाने के लिए अच्छे से टाइम भी चाहिए, <laughs> उतने में कुछ ना कुछ हो ही जाता है इसीलिए। सो, उसके बाद यहाँ पे मैंने टमाटर डाले और यहाँ पे मैं अपने लिए, मम्मी जी के लिए और हर्षिता के लिए बना रही थी। यहाँ पे मैंने खीरे डाले और इसमें ना आप पत्ता गोभी भी डाल सकते हो, सीजनल है, लाइक मन हो तो डाल सकते हो, अवेलेबल हो तो। मैं थोड़ा अवॉइड ही करती हूँ because उसमें कीड़े वगैरह होते हैं ना, इसीलिए।
कौन कौन मॉम मुझसे रिलेट करती है? मुझसे क्या बहुत सारी मॉम्स हैं जिन्हें टाइम ही नहीं मिलता अपने ब्रेकफास्ट के लिए बच्चों के चक्कर में। पहले मैं सोचती थी कि इतना टाइम पता नहीं मैं निकाल पाऊँगी या नहीं वीडियोस के लिए, बट इतने क्रिएटर्स को देखती हूँ कि वो कितने अच्छे से मैनेज करते हैं अपने टाइम को। सो, मैंने सोचा कि मैं भी करके देखूँ और क्यों ना करूँ। लाइक बहुत सारे लोगों से इंस्पिरेशन मिलती है तो हमें भी कोशिश करनी ही चाहिए। सो, मैंने यही सोच के फिर से व्लॉगिंग स्टार्ट करी है एंड इस सब चीज़ों में बस मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। सो, बातें करते करते हमारा सैंडविच भी रेडी ही हो गया। सो, यहाँ पे मैंने सैंडविच को अच्छे से कट कर दिया था और उसके बाद मैंने अपनी प्लेट लगा ली थी। सो, मैं प्लेट्स में ज़्यादातर कुछ नहीं लेती क्योंकि सैंडविच से मेरा इतना पेट नहीं भर पाता। तो मैं यहाँ पे अपने बादाम तो लेती हूँ और थोड़े मैंने है ना दो तीन रस ले लिए थे। पता नहीं क्यों रात भर है ना नींद पूरी नहीं हो पाती ना, तो भूख ज़्यादा लगती है मुझे। और pregnancy के बाद वेट भी गेन हो गया है तो I think मैं धीरे धीरे वेट लूज़ करने की कोशिश करूँगी, बट अभी नहीं कर सकती क्योंकि मंशी के संग अभी इतना टाइम नहीं मिल पाता। तो धीरे धीरे ट्राई करूँगी। एंड यहाँ पे उसके बाद मैंने मंशी को थोड़ा धूप सेकने के लिए बिठा दिया था। इसके लिए मैं एक नई चेयर लेकर आई थी। देखिए कैसे प्यार से हंस रही है। सो ये वाली चेयर जो लेकर आई थी वो वैसे तो अच्छी थी, बट इससे पीछे से ना फ्री हो रही थी बार बार, तो मुझे थोड़ा रिस्क था कि थोड़ा वो ना हो जाए ये। और बाद में मैंने थोड़ी फिर नेल पेंट वगैरह लगाई, बहुत टाइम हो गया नेल पेंट वगैरह नहीं लगाई। उस सो उसके बाद हो चुका था लंच का टाइम। सो लंच में हर्षिता ने बनाए थे मिक्स वेजिटेबल्स इडली, जो बहुत टेस्टी थी खाने में एंड हेल्दी भी थी। वैसे नहीं डाइटिंग कर सकती तो थोड़ा बहुत हेल्दी खा ही लूँ। और यहाँ पे मंशी और हर्षिता खेल रहे हैं। मंशी बस हर्षिता के पास ही रहती है, उसे और कोई दिखे तो वो उसे स्माइल भी नहीं पास करेगी। और यहाँ पे मुझे देख रही है, लाइक वो बस हम दोनों ही उसको दिखते ना, वो थोड़ी बहुत अपने पापा को जानती है। अब धीरे धीरे जान नहीं है सबको घर में। उसके बाद उसके दूध के पीने का टाइम हो गया था, वो बहुत रो रही थी और मुझे वीडियो शूट करनी थी तो हर्षिता इसको दूध पिला रही थी। Then मैं ज़्यादा शूट नहीं कर पाई थी रात में, इसके लिए मैंने बनाया था एक सॉलिड मील। तो यहाँ पे है ना मैंने इंस्टेंट मतलब सब रेडी करके रख रखा है। ये मैंने बादाम का पाउडर रेडी किया है, ये सूजी का है, ये मेरा खजूर जो होते हैं गीले उसका ये मैंने वो बनाया था सॉस टाइप की। और ये यहाँ पे ओट्स है, इसके ऊपर <laughs> लिखना भूल गई। ये मखाना और पोहा एंड ये खाली है, इसके लिए अभी भरूंगी मैं। सो ये सब है ना बहुत इजी हो जाते हैं। यहाँ पे बिस्किट्स भी हैं, मैं पहले से पार्ले जी की बिस्किट भी देती थी, तो थोड़ा है ना इजी हो जाता है जब आप खाना बनाओ बच्चे के लिए, आपको ज़्यादा टाइम मतलब मिक्सी में पीस वीसना नहीं पड़ता, आप इजीली इसे बना लो। तो यहाँ पे है ना मैंने सूजी ली थी, कभी मैं सूजी ओट्स मिक्स कर देती हूँ, कभी मखाना ओट्स पोहा वाला मिक्स कर देती हूँ। तो सो यहाँ पे मैंने है ना मिल्क लिया है, ये मैं गाय का दूध ले रही हूँ। और वैसे है ना गाय का दूध मैं खाने के लिए इसका यूज़ करती हूँ क्योंकि ये थोड़ा है ना कम ही खाती है, तो इसके लिए गाय का दूध, उसमें मैंने ये पाउडर कटोरी में करा और उससे पहले थोड़ा है ना लिक्विडी फॉर्म में कर देती हूँ क्योंकि लम्स ना पड़े, क्योंकि डायरेक्ट डालती हूँ तो हंड्रेड टेन परसेंट लम्स पड़ जाते हैं। उसके बाद ये डाल दिया एंड then खजूर की प्योरी जो होती है वो डाल देती हूँ। सो, अगर किसी को भी खजूर की प्योरी की रेसिपी चाहिए तो मुझे बताइएगा, नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर बना के आप लोगों के संग शेयर करूँगी। ये बच्चों की हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं, लाइक बच्चों को है ना टॉयलेट वगैरह की दिक्कत रहती है तो वो भी दूर होती है। तो थोड़ा बहुत अगर आपका बच्चा खाता भी नहीं हुआ ना तो थोड़ा बहुत तो उसके शरीर में जाएगा, क्योंकि मंशी बहुत अंडर वेट है तो उसको है ना मैं कोशिश करती हूँ कि थोड़ा हेल्दी दे पाऊँ, बट उसका वेट गेन ही नहीं हो रहा अभी। सो, यहाँ पे ये बॉयल हो रहा है, उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे इसमें दो चम्मच खजूर का प्योरी। सो, यहाँ पे ना आप खजूर प्योरी की जगह जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, वो भी अच्छा रहता है बच्चों के लिए, या आप मिश्री यूज़ कर सकते हो, उसका पाउडर फॉर्म में बना के रख लो और इसमें डाल सकते हो। सो, वैसे मैं आप लोगों के संग एक बात और शेयर करना चाहती थी, मंशी का नाम मायरा भी है। इनकेस अगर मैंने वीडियो में मायरा बोला तो आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना कि ये मायरा कौन है, क्योंकि मायरा को ही हम प्यार से घर में मंशी कहते हैं। और यहाँ पे बन चुका था ऑलमोस्ट। मंशी को ये थोड़ा टेस्ट कम समझ में आता है, वो खाती नहीं है। सो ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका था और इसके बाद है ना इसको थोड़ी देर रख देती हूँ क्योंकि सूजी हो सकता है वो फूले, और उसके बाद ठंडा करके खिलाती हूँ। तो यहाँ पे मैं मंशी को खिला रही थी। इसका ना माइंड बहुत डिस्ट्रैक्ट होता है, इसलिए मैं इसको कुछ दिखाती नहीं हूँ क्योंकि ये खाती नहीं है। जो थोड़ा बहुत खाती है फिर वो भी नहीं खाती है यहाँ पे वो।
सो गाइस आज का जो व्लॉग है ना हम एंड करते हैं। एंड मंशी देखो इधर। <laughs> मंशी की चाची उसे हंसाने में लगी हुई है पर वो हंस नहीं रही है। आज का व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा उसके लिए मुझे ज़रूर बताएगा कमेंट सेक्शन में। टिल then bye bye, मैं आपको मिलूंगी एंड मंशी के संग नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.